भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक को उनके पद से हटाया जा सकता है। पहला, मंत्रिपरिषद के सर्वसम्मति से। दूसरा है उच्चतम न्यायालय की जांच के आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा। तीसरा है उच्चतम न्यायालय की जांच के आधार पर भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा। संसद के दोनों सदनों के विशेष बहुमत से पारित एक प्रस्ताव के अनुसार राष्ट्रपति के द्वारा दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। या तो एक या फिर दो, केवल दो, केवल चार, इनमें से कोई नहीं। चौथे नंबर सवाल का जवाब CAG, ये भारत के संविधान का भाग पांच, ठीक है, भारत के संविधान के भाग पांच का ये अंतिम अध्याय है और ये 148 टू 151 के बीच में इसकी चर्चा की गई है। ठीक है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, इसको इंग्लिश में Comptroller and Auditor general कहा जाता है और शॉर्ट में कहते हैं CAG. तो ये क्या करता है कि भाई आप सामान्य तौर पे देखिएगा जितने भी सरकारी जो है विभाग होते हैं उन सारे, या कह सकते हैं कोई भी जो है जहां पर आय और व्यय का लेखा जोखा होता है, जहां पर फाइनेंशियल एक्टिविटीज जो है, जहां इकोनॉमिक एक्टिविटीज होते हैं, वहां पर क्या तो होता है, ऑडिट होता है। ठीक है, तो सरकार भी तो इस तरह से आय और व्यय का काम करती है ना, तो बजट बनाती है, बजट के हिसाब से काम करती है। तो काम जब करती है तो सरकार ने सही तरह से पैसे जो आवंटित है, एलोकेटेड जो धन था, जो संसद ने पारित किया, वो जो है उसके हिसाब से सरकार ने खर्च किया या नहीं किया, इसकी भी तो देखभाल होनी चाहिए ना। तो इसके लिए हमारे देश के संविधान में क्या हुआ कि नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की व्यवस्था की गई है। आर्टिकल 148 से लेकर 151 में इसका जो है जिक्र किया गया है। और ये आपको ध्यान रखना है कि ये जो चीज है ना, ये बात है आर्टिकल 148 टू 151, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक ये केवल केंद्र की नहीं होता है, राज्य का भी जो है यही ऑडिट करता है। इस चीज को ध्यान रखिएगा कि जैसे महान्यायवादी जो है केंद्र के लिए और महाधिवक्ता जो है राज्य के लिए, तो CAG जो होता है ना वो केंद्र राज्य दोनों के लिए एक ही होता है। इस चीज को ध्यान में रखिएगा। ठीक है, तो आपको ये चीज बताना है कि CAG को उनके पद से कैसे हटाया जा सकता है। संसद के दोनों सदनों के विशेष बहुमत से पारित एक प्रस्ताव के अनुसार राष्ट्रपति के द्वारा, और ये एकदम सही है, यही इसका सही जवाब है। क्यों? क्योंकि भारत का संविधान जो आर्टिकल 148 है ना, वो ये कहता है कि एक नियंत्रक और महालेखा परीक्षक को जो है कैसे हटाया जा सकता है, तो उसमें साफ-साफ लिखा है कि उसी तरह से हटाया जा सकता है जैसे सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को उनके पद से हटाया जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को उनके पद से कैसे हटाया जाएगा? विशेष बहुमत से। लेकिन वो विशेष बहुमत राष्ट्रपति को हटाने के विशेष बहुमत से थोड़ा भिन्न होता है। ठीक है, भिन्न होता है। क्यों भिन्न होता है? क्योंकि राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगेगा वो संसद के दोनों सदनों से अलग-अलग कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए। लेकिन अगर उच्चतम न्याय, अगर जो है CAG का या फिर उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, सॉरी उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश का या हाई कोर्ट के जजेस का या चीफ इलेक्शन कमिश्नर का अगर उनके पद से हटाना है तो निश्चित रूप से क्या होगा कि संसद की सदस्य संख्या, कुल सदस्य संख्या का 50% से अधिक और साथ में क्या होगा कि उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए। इस विशेष बहुमत की बात यहाँ पे की जाती है। तो CAG को उसी तरह से हटाया जा सकता है जैसे सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है, और जिस आधार पर हटाया जाता है वही, और दोनों सदनों की मंजूरी जरूरी है।